हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार, jyotish gyan पे दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए फिर एक अनोखे सब्जेक्ट के साथ आज हम कुछ चीज़ें आपको फिर बताने वाले हैं। हमारी ज़िंदगी है, ज़िंदगी में नाना भांति के रोग होते हैं और नाना भांति की बाधाएं हमारे जीवन को बाधित करती हैं। हमारे जीवन में यूँ तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो समय समय पर घटती भी रहती हैं, अच्छाई भी हमारे जीवन में आती हैं, बुराइयों का भी सामना हमें हमें अपने समय जीवन में करना पड़ता है। लेकिन कई बार कुछ ऐसे टिपिकल रोग हो जाते हैं, ऐसी बीमारियां हमें घेर लेती हैं कि हमारा पैसा भी ख़राब होता है, हमारा शरीर भी ख़राब होता है और हमारी मानसिक स्थिति भी अच्छी नहीं रहती है। क्योंकि स्वस्थ शरीर से ही व्यक्ति बहुत कुछ कर सकता है। इसीलिए तो कहते हैं कि तंदुरुस्ती सबसे बड़ी चीज़ है। इंसान का स्वास्थ्य अगर बहुत अच्छा है तो वो बहुत कुछ कर सकता है, और यदि स्वास्थ्य ही हमारा अच्छा नहीं है तो जीवन में नाना भांति की बहुत सारी चीज़ें जो हम करना चाहते हैं वो रुक जाती हैं। तो दर्शकों, हालांकि मेडिकल साइंस बहुत बड़ा कार्य करती है कि आपके रोगों की पहचान, आपके रोगों के लक्षण, आपको kab kon sa rog hoga, ये बहुत सारी चीज़ें आपको मेडिकल साइंस बताने में सक्षम है। लेकिन मेडिकल साइंस के साथ साथ ही एक साइंस और है जिसको हम एस्ट्रो साइंस कहते हैं। एस्ट्रो साइंस भी आपके जीवन में इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें बताने में वास्तव में सक्षम है। अब हम आज एस्ट्रो साइंस की बात करते हैं, हम ज्योतिष विज्ञान की बात करते हैं। ज्योतिष विज्ञान में भी बहुत कुछ आप अगर गहराई में जाएं तो वास्तव में हम बहुत कुछ जान सकते हैं। आइए आपके लिए एक बहुत शानदार सब्जेक्ट आज मैं प्रस्तुत करता हूं और ख़ास तौर से उनको तो ये सब्जेक्ट बहुत पसंद आएगा जो ज्योतिष के विद्यार्थी हैं, जो ज्योतिष में पारंगत होना चाहते हैं, जो विद्यार्थी ज्योतिष के माध्यम से कहीं ना कहीं जीवन की काया को पलटना चाहते हैं, उनके लिए तो बड़ा ही सुनहरा आज का ये सब्जेक्ट रहेगा। आप कुंडली देख करके पहचान सकते हैं कि किस व्यक्ति को क्या रोग हो सकता है। अब थोड़ा बहुत तो मेरे ख्याल से जन्म पत्रिका देखना बहुत लोगों को आ ही गया होगा, क्योंकि लंबे समय से हम भी बता रहे हैं, ऐसे और बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर हैं जो आपको बहुत कुछ समझाने का प्रयास करते हैं। तो करत करत अभ्यास जड़मत हो तो सुजान, practice makes a perfect man, वो वाली बात हो जाती है, है ना। तो देखो, हमारी जन्म पत्रिका होती है, हॉरोस्कोप होती है। हॉरोस्कोप का अष्टम भाव, जन्म पत्रिका में कितने खाने होते हैं? बारह। बारह खानों में यानी कि बारह ट्वेल्थ हाउस होते हैं, बारह भाव होते हैं। उसमें जो हमारा अष्टम भाव होता है, अष्टम भाव हमारी आयु का भी है। अष्टम भाव से हम आयु के साथ साथ रोग भी देखते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें अष्टम भाव से देखी जाती हैं। और उसी में एक होता है हमारा सिक्स्थ हाउस, छठा भाव। छठा भाव से भी हम रोग विचार करते हैं, रिपु का विचार करते हैं और इस प्रकार के बहुत सारे विचार होते हैं। लेकिन उन्हीं में से मैं आज आपको बात करूंगा अष्टम भाव की। राशियां कितनी होती हैं हमारे दर्शकों? बारह राशियां होती हैं। टोटल zodic no ट्वेल्व होते हैं। अब बारह राशियों में कहाँ से कहाँ से हम देखते हैं? मेष राशि अप टू मीन राशि। सबसे पहली राशि मेष, सेकंड वृषभ, थर्ड मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। ट्वेल्व राशियां हो गई, बारह राशियां हो गई। अब हमें ये देखना है कि अष्टम भाव में कौन सी राशि है। अगर आपकी राशि का स्वामी कमजोर है और अष्टम भाव में ये राशि है, मेष राशि है, वृषभ राशि है, तो इन इन रोगों के होने की संभावना बन जाती है। और यदि वो रोग आपको हैं तो आप उस राशि के ग्रह से संबंधित कुछ ना कुछ उपाय कर लें, कुछ ना कुछ दान पुण्य कर लें। और हमारे जो एस्ट्रोलॉजर हैं, ऐसे ज्योतिष के जो और ऐसे विद्यार्थी हैं, तो वो उस समय उस राशि से संबंधित कुछ ना कुछ उपाय कराएं, मंत्र जाप कराएं, दान कराएं, तो उससे बहुत कुछ भला हो सकता है। रोगों से लड़ने की शक्ति आती है और बीमारियां धीरे धीरे शनै शनै गायब होने लगती हैं। तो आइए, अब बहुत आसानी से आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम देखेंगे। आपने अपनी जन्म पत्रिका खोली, जन्म पत्रिका का जो आपका लगन चार्ट है, बेसिक चार्ट है, लगन चार्ट को खोला और उसमें जहाँ सबसे ऊपर का खाना होता है उसको प्रथम भाव कहते हैं। दो खाने साइड में होते हैं, एक बीच में होता है, उसको हम प्रथम भाव कहते हैं। आप एक कुंडली के माध्यम से भी समझ लीजिएगा, ये आपके सामने कुंडली है, इससे भी आप समझ लीजिएगा। इसमें जहाँ एक नंबर लिखा है ये प्रथम भाव होता है। चाहे यहाँ आपकी कुंडली में आठ नंबर लिखा हो, नाइन नंबर लिखा हो, सेवन नंबर लिखा हो, कुछ भी नंबर लिखा हो, लेकिन ये प्रथम भाव माना जाता है, पहला भाव माना जाता है। तो आपने अब ये देखना है, ये फर्स्ट हाउस माना जाता है। यहाँ से फर्स्ट हाउस से देखो नीचे की तरफ है एट्थ हाउस, जहाँ आठ नंबर लिखा है, तो वहाँ आपको आठ नंबर में क्या राशि लिखी है, आठ लिखी है, सात लिखी है, छः लिखी है। अब उसके स्वामी क्या हैं, वो भी उससे संबंधित दान पुण्य उपाय करना होता है, तो हम रोगों पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। तो आइए अब हम ये देखेंगे कि एर्थ हाउस में क्या राशि होने पर क्या रोग होते हैं। आइए आप लोग जानें और सुनें। अगर अष्टम भाव में मेष राशि हो, एक नंबर हो लिखा, तो मेधा विकार, सिर दर्द, अनिद्रा, नेत्र एवं मुख रोग होने की संभावना हो जाती है। अगर वृषभ राशि हो, अष्टम भाव में दो नंबर लिखा हो, गले के रोग, हृदय और मूत्र से संबंधित रोग हो सकते हैं। मिथुन राशि यदि वहां लिखी हो तो गले में खराबी, अस्थमा, दमा, रक्त से संबंधित या कुष्ठ रोग हो सकता है। चार नंबर कर्क राशि हो, उदर विकार, पेट से संबंधित रोग, पाचन क्रिया में गड़बड़ी, डाइजेशन पावर खराब, मोटापा, बहुत ज्यादा आप फैटी हो सकते हैं और गैस्ट्रिक समस्याएं, वायु विकार हो सकता है। सिंह राशि लिखी हो तो ऐसे व्यक्तियों का अनियमित आहार हो जाता है, रक्त विकार हो सकता है, हृदय से संबंधित रोग हो सकते हैं। कन्या राशि लिखी हो, कब्ज, पेट में दर्द, आंव पड़ना, कुपच होना, डाइजेशन की समस्याएं बन जाती हैं, गैस्ट्रिक समस्याएं बन सकती हैं और साथ में ऐसे लोगों को कहीं ना कहीं नींद भी कम आती है। तुला, मधुमेह, डायबिटीज हो सकती है, बहुमूत्र का रोग सता सकता है और विभिन्न प्रकार के गुप्त रोग हो सकते हैं। वृश्चिक राशि वहां लिखी हो, भगंदर हो सकता है, गुप्त पीड़ा हो सकती है और कहीं ना कहीं गुप्त रोग भी हो सकते हैं या गुप्त अंगों में जलन हो सकती है। धनु राशि लिखी हो, हड्डी व जोड़ों में दर्द या हड्डियों का टूटना, टीबी, रक्त दोष, लीवर इन्फेक्शन, हिस्टीरिया आदि भी हो सकता है। मकर राशि, शीत रोग, कपकपी के रोग, रक्त संचार में गड़बड़ी, चर्म रोग, एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकती है। कुंभ राशि वहां पर विद्यमान हो, मानसिक रोग हो सकते हैं, रक्त की कमी हो सकती है, नेत्र में विकार हो सकता है, शारीरिक ऐठन, अकड़न हो सकती है। मीन राशि लिखी हो, लास्ट राशि बारह नंबर वाली, तो कहीं ना कहीं एलर्जिक समस्याएं, खाज खुजली हो सकती है, गिल्टी निकलना हो सकता है, पेट में आंव हो सकते हैं और गठिया वात से संबंधित रोग होना संभव हो जाता। तो मेरे दर्शकों, आपने जाना यदि आपके एर्थ हाउस में ये राशियां विद्यमान हो, क्योंकि राशि एक ही एक जगह पर आती है, एर्थ हाउस में एक ही राशि आएगी और इनमें से यदि कोई भी राशि है तो इस प्रकार का कोई रोग आपको पकड़ सकता है। उस स्थिति में आप उस राशि से संबंधित उपाय करें तो आपको विशेष प्रकार का लाभ मिलेगा। ठीक है, तो आज का ये छोटा सा एक सब्जेक्ट हमने आपको बताया कि हम अपनी जन्म पत्रिका से भी विभिन्न प्रकार के रोगों का पता लगा सकते हैं। दर्शकों, उम्मीद करता हूं आज का ये कहीं ना कहीं छोटा सा विशेषांक आपको लाभान्वित जरूर करेगा। अब आपकी जैसे एर्थ हाउस में जो राशि थी उससे संबंधित यदि आपको रोग होता है तो आप उस राशि से संबंधित जो ग्रह, अब जैसे मिसाल के तौर पर यदि आपकी वहाँ पर मीन राशि है, ट्वेल्थ नंबर की राशि अष्टम भाव में आती है, तो मीन राशि के जो ऑनर हैं, जो स्वामी हैं, वो बृहस्पति हैं। तो आप बृहस्पतिवार के दिन पीली चीज़ों का दान करें, ऐसा कुछ करें, या बृहस्पति का मंत्र पढ़ें, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, ऐसे बहुत सारे उपाय होते हैं। तो मैं आपको ये आपको समझा रहा था कि देखो छोटी-छोटी सी चीज़ें भी कितना बड़ा कार्य करती हैं। एक छोटा सा योग है कि अष्टम भाव में यदि ये राशि आती है तो किस प्रकार के रोग भी हो सकते हैं। और जब आपकी पूरी कुंडली देखने और बनाने की बात आती है तो पूछिएगा मत। तो मेरे दर्शकों, यदि आपकी अब तक जन्म पत्रिकाएं ना बनी हो तो आप कम से कम अपने बच्चों की, अपने जानकार लोगों की वैदिक जन्म पत्रिका ज़रूर बनवाएं। इसके लिए आप हमारे संस्थान से भी सेवा ले सकते हैं या कहीं पर भी जहाँ पर वैदिक जन्म पत्रिकाएं बनाई जाती हैं तो आपकी वैदिक जन्म पत्रिका ज़रूर होनी चाहिए। एक संदेश, यदि आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस प्रकार के सब्जेक्ट के लिए, सुनने के लिए और बहुत सारी चीज़ें जानने के लिए यूं ही आप हमें अपना प्रेम देते रहें, हमसे जुड़े रहें। व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहते हैं, कहीं दूर दराज रहते हैं, तो आप कॉल अपॉइंटमेंट भी हमसे ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। आप सुखी रहें, संपन्न रहें, प्रसन्न रहें, मुस्कुराते रहें। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
मैं मंची कवि हूँ बेसिकली। मुझे बहुत दिनों से इस, इस बात की तलाश थी कि मैं कभी कोई गलती करूँ तो कोई ऐसा व्यक्ति मेरे ऊपर हो जो उसको बचाए, क्योंकि गलतियाँ तो होती हैं। और आज के कार्यक्रम से मैं दावे से कह सकता हूँ कि मेरी वो तलाश आज पूरी हो गई। बस इससे ज़्यादा मैं नहीं कुछ कह सकता।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।